Good morning to all of you and welcome to your channel GK FACTS CURRENT में। गाइस आज डेट है सिक्सटीन मार्च और जानेंगे आज सिक्सटीन मार्च से डेली मॉर्निंग वाली वोकेब जिसको हम एट ओ क्लॉक पर डिस्कस करते हैं। और ये जो वोकेब है आप सभी के एग्जाम पॉइंट ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। साथ ही इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो सभी स्टूडेंट्स ध्यान रहें कि क्लास को उन सबको वॉच एंड तक करना है, ठीक है। और हाँ, डेली आपको आठ बजे क्लास मिलेगी। सो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आज की हमारी फर्स्ट वोकेब से। आज की हमारी फर्स्ट वोकेब है स्नबिंग। क्या है? स्नबिंग, जिसका मीनिंग होता है तुच्छ समझना, मतलब कि बिल्कुल ही थोड़ा बहुत समझना, बाकी सारी बातें इग्नोर करना। रिबफ, इग्नोर और स्पर्न डिसडैनफुली, कहने का मतलब ये तिरस्कारपूर्ण या फिर अनदेखा, उपेक्षा करना या तिरस्कारपूर्ण करना, जिसमें कि सभी को देखना था बिल्कुल थोड़ा सा कुछ ही समझे। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि क्लास में कोई टॉपिक के बारे में पढ़ाया जा रहा है जिसमें कि आपने पूरे टॉपिक पे ना ध्यान देते हुए बिल्कुल तुच्छ उसके एक से दो परसेंट बातों पर ध्यान दिया हुआ। सिनोनिम्स की बात करें तो रिजेक्टिंग मतलब कि नकारना, आइसोलेटिंग अलग करना, रिपल्सिंग खदेड़ना। एंटोनिम्स रिस्पेक्टिंग आदर करना, वैल्यूइंग शब्दों का महत्व, एडमायरिंग प्रशंसा। ठीक है, सो भाई ये आपने ध्यान रखना जो मैंने अभी आपको बताया है सिनोनिम्स और इसके एंटोनिम्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ से। चलिए एग्जाम्पल डिस्कस करें तो एग्जाम्पल है he snubbed faculty members and students alike. उसने जो फैकल्टी के जो सदस्य हैं उन सभी के अनुरूप सबको फटकार लगाया। He snubbed faculty members and students alike. ठीक है, सो भाई ये आपने ध्यान रखना, ये एग्जाम्पल मैंने अभी आपको बताया है। साथ ही एक एग्जाम्पल कोशिश करनी है कि आपने भी बनाना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं पेंज। पेंज जिसका मतलब होता है पीड़ा या दुख, दुखों से भरी हुई ज़िंदगी, जो कि लालसा पे ज़्यादा डिपेंड करती है, लालसा मतलब कि लालच पर। So a sudden sharp pain और पेनफुल इमोशन, एक तेज दुख या फिर पेनफुल इमोशन, क्या या फिर पेनफुल इमोशन, एक तेज दुख या फिर पेनफुल इमोशन। सिनोनिम से इसका पेन कहने का मतलब है दुख, स्टिंज डिंग मारना, डिस्कम्फर्ट का मतलब होता है असहजता। ठीक है, क्या मतलब होता है? असहजता। एंटोनिम से एड सहायता, सहायता, असिस्ट सहायता देना, कंफर्ट आराम। सो भाई आप सब लोग सबसे पहले तो जो कंफर्ट जोन है आपका उससे बाहर निकलिए। ठीक है, लाइफ में बहुत सारी कठिनाइयाँ हैं जिनको आपने फेस करना है।
सो ये बहुत ही ज़्यादा बेकार होते हैं। लोग सोचते हैं कि आराम वाली ज़िंदगी, देखिए एक आदत बना लीजिए, मेहनत की आदत बन गई तो वही आपकी आराम वाली ज़िंदगी होती है। ठीक है भाई, एग्जाम्पल को देखें, so he experience a sudden pangs of conscience, he experience a sudden pangs of conscience, मतलब कि उन्होंने अंतरात्मा के, अंतरात्मा की अचानक पीड़ा का अनुभव किया। उन्होंने अंतरात्मा की अचानक पीड़ा का अनुभव किया। He experience a sudden pangs of conscience. ठीक है, सो भाई क्लियर है। सो ये आपने ध्यान रखते हुए चलना है। नेक्स्ट है अ वाइल। अ वाइल जिसका मतलब होता है कुछ समय, कुछ समय, क्षण भर के लिए, फॉर अ शॉर्ट टाइम, थोड़े समय के लिए। सिनोनिम्स है फॉर अ मोमेंट, कुछ क्षण के लिए, फॉर अ वाइल कुछ देर के लिए, फॉर अ बिट कुछ पल के लिए। For a moment, for a while, for a bit. So ये तीनों वर्ड आपको बता दिए हैं कि ये अ वाइल के सिनोनिम्स है, एंटोनिम्स है एंडलेस एंड अनएंडिंग। ठीक है, एंडलेस जिसका अनंत हो, अनंत के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया जा रहा है। ठीक है भाई, चलिए example, stay a while and rest, कुछ देर के लिए रुको या फिर रेस्ट करो, ठहरिए या खड़े रहो। ठीक है, पेस्टिलेंट, पेस्टिलेंट का मतलब होता है विनाशक। क्या होता है विनाशक? का विनाशक तो बहुत सी ज़्यादा डिसीज भी हो सकती है, जैसे कि कोरोना, चेचक, ठीक है, और जो जो चूहे से मारने वाली आई थी, चूहे वाली प्लेग बीमारी। एग्जाम मीनिंग है लाइकली टू कॉज और capable of causing death, likely to cause और कैपेबल ऑफ कॉजिंग डेथ, कहने का मतलब ये है मृत्यु के कारण या फिर सक्षम अक्षम। ठीक है, सिनोनिम्स है लेथल, लेथल घातक, डेडली घातक, हार्मफुल का मतलब होता है हार्मफुल हानिकारक। और कल मैंने आपको एक वर्ड बताया था परनीशियस, जिसके जिसका मतलब भी हानिकारक होता है। एंटोनिम्स है सेल्यूब्रियस, स्वस्थप्रद, बेनिफिशियल, लाभदायक। सेल्यूटरी का मतलब भी लाभदायक होता है। ठीक है, सेल्यूब्रियस का मतलब salutary and salubrious and beneficial, salutary, salubrious, स्वस्थप्रद, beneficial का मतलब होता है लाभदायक, और सेल्यूटरी का मतलब भी लाभदायक होता है। ठीक है, सो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट हमारा है स्मॉल पॉक्स। क्या है स्मॉल पॉक्स? मतलब कि example, small pox is a pestilent disease. Small pox का मतलब होता है चेचक, सो ये ध्यान रखना है भाई, चेचक वर्ड होता है चेचक की बीमारी, और small pox is a pestilent disease. ठीक है, सो क्लियर है। सो भाई आज की जो हमारी वोकेब की क्लास थी वो यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ कि क्लास आप सभी स्टूडेंट्स को पसंद आई, साथ ही आपने न्यू वर्ड सीखे होंगे। इसी तरह की क्लास अगर आप चाहते हैं तो डेली आप सभी को आठ बजे ज्वाइन होना पड़ेगा।
दो बजे वाले करंट अफेयर देखना नहीं भूलना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए till then take care, all the best, have a nice day, thank you for watching this video all of you.